मध्यकालीन संथ महात्मा कवीर ऐसे संथ भग्त हुए हैं जिन्होंने भारतिय जीवन के अत्यन्ती गहराई को प्रभावित किया है भारत के मूल जीवन दर्शन का पनर उठान कर नवीन चेतना का प्रवाह मानव जीवन के आयहिक और पारलोकिक कल्यान की कामना कबीर दाश जी के दोहे का मुख्य उद्धेश्य रहा है यही कारण है कि कमीर के दोहों का अध्यन और अध्यापन केवल कमीर पंथी ही नहीं करते जन मानने जन सामानने में भी उनकी कविताय लोकप्रिय हैं उनके दोहे लोकप्रिय हैं उनके साहित लोकप्रिय हैं कबीर की भाषा सधुकडी भाषा अर्थात साधू और संतों की भाषा है जहां उनकी भाषा में राजस्थानी, पंजाबी और कहीं कहीं सिखावती की खड़ी भाषा का प्रियोग किया गया है वहीं कहीं कहीं भोजपूरी भाषा का भी प्रियोग सुन्य को मिलता है कभीर दास न स्वयंग लिखते थे न किसी से लिखाते थे उनके शिष्य मंदली अस्मरन मात्र से ही उनकी साथियों और पदों का संखलन करती थी यही कारण है कि विभिन संस्करणों की भाषा भी कुछ-कुछ भिन्न होती गई कुछ अब्धी के ठेट के रूप में तो कुछ राजस्थानी से प्रवावित ब्रज भाषा में और कई पद्धो भोश्कुदी भाषा में भी संग रही थे आज के दूशित और तनाव पुर्ण वाता वरण में जहां नैतिक पतन, सामाजिक और चारितिक पतन की ओर हम सभी तेजी से गर्थ की ओर जा रहे है ऐसे में कबीर की बाणी आज कितना महत्व पुर्ण है वर्तमान परिप्रेक्षि में कबीर दास जी की सार्थक्ता और भी बढ़ जाती है वह निर्गुन स्वरूप हो तो कबीर दास से बड़ा संत कोई दिखता नहीं है जिनकी कविताओं में निर्गुन आत्मक स्वरूप का बड़ी ही उच्छ कोती से वरनन किया गया है उसमें मूल भाव धारा को अच्छुन रखने की चेश्टा और प्रमानिक अभिव्यत्यां भी प्रस्कूत की गई है तो आईए कबीर दास जी के कुछ खास दोहे साखियों का हम लोग गायन और आठन करें महात्मा कबीर सच्चे तक्तुक ज्यान का उपदेश इस प्रकार देते हैं जरा इस पंक्ति पे गौर करें ऐसा कोई ना मिले ऐसा कोई ना मिले हमको देश उपदेश भौसा गर में डूबता कर गही काड़े केस कबीर दास जी कहते हैं हमें ऐसा कोई गुरू नहीं मिला जो सच्चे तक्तो ज्यान का उपदेश हमें देता और तग इस भौसागर में डूबता हुआ अपने हाथ में बाल पकड़कर निकाल लेता यह भौसागर रूपी जो दुनिया है जो जग माया है उसमें हम सभी लोग डूबते हैं उतराते हैं कोई ऐसा गुरू मिलता जो हमारे केश को काड़कर पकड़कर खीच लेता इस भौसागर से और हमें मोक्ष की प्राक्ति होती है ऐसा कोई ना मिले हम को दे उत देश होसागर में डूबता कर गई ही काड़केश कबीरा कर गई ही काड़केश अब ये पंक्ति में संत कबीर कहते हैं जरा देखिए यह जीवन असार है यह संसार असार है यहां तो हम लोग एक मुसाफिर की भाती आये हैं और यहां से चले जाना है अपना ठोग ठिकाना तो कहीं और है संत कबीर कहते हैं कि असार संसार में सभी कुछ छण भंगुर है और अगर कुछ है सत्य एक मात्र सत्य तो अप्लगु है कैसे बैद मुआ रोगे मुआ बैद मुआ रोगे मुआ मुआ सकल संसार एक कबीरा ना मुआ जिन के राम अधार राम नाम की महिमा प्रभु के नाम की महिमा कितनी अप्रम पार है कि तभी तो कभीरदाजी कहते हैं कि बैद्दी भी मर गया मरता ही है और रोगी भी मर जाता है दोनों मर जाते हैं शारा संसार ही मर जाएगा केवल कभी अर्थात वह व्यक्ति वह भक्त जिसने भग्वान की शरन रहिंक लेली है प्रभु राम के शर्णागत हो गया है वह नहीं मर सकता नहीं मर सकता नहीं मर सकता अंग वह ही की नितना जिन्निके राम अधान समीरा जिन्निके राम अधान